एक तरफ जहां शिक्षा विभाग हरियाणा ने प्रदेश भर में एक जनवरी से 15 जनवरी तक सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों की छुट्टियों के आदेश दिए हैं, वहीं दूसरी तरफ NARNAUL के निजी स्कूल संचालक सरकार के इन आदेशों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। लगातार निजी स्कूलों के वाहन रोड पर दौड़ते नजर आ रहे हैं। शीतलहर का प्रकोप होने के बावजूद बच्चे इस ठिठुरती ठंड में स्कूल पहुंचने को मजबूर हैं। पूरे मामले को लेकर जब हमने एसडीएम मनोज कुमार से बात की तो उन्होंने बताया कि सरकार के इन आदेशों की पालना करवाने के लिए जिले भर में टीमों का गठन किया जा चुका है। टीम लगातार निजी स्कूलों की चेकिंग कर रही है। अगर फिर भी कोई स्कूल संचालक सरकार के इन आदेशों की अवहेलना करता पाया जाता है तो उस पर उचित कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और किसी भी सूरत में शिक्षा विभाग के इस आदेश की अवहेलना नहीं होने दी जाएगी। निजी स्कूल संचालकों का इस तरह से शिक्षा विभाग के आदेशों को ठेंगा दिखाना कई सवाल जरूर खड़ा कर रहा है। ठंड के कारण शिक्षा विभाग ने बच्चों की छुट्टियां की, लेकिन निजी स्कूल संचालक लगातार आदेशों की अनदेखी कर रहे हैं। अब सवाल यह भी उठता है कि आखिर किसके आशीर्वाद और मिली भगत से यह निजी स्कूल संचालक ऐसा कर रहे हैं? क्या इन पर कोई कार्रवाई अमल में लाई जाएगी या ये यूं ही शिक्षा विभाग के आदेशों को ठेंगा दिखाते रहेंगे? आखिर जिले के शिक्षा अधिकारी और जिले का शिक्षा विभाग इन पर कार्रवाई क्यों नहीं करता? सवाल काफ़ी हैं, लेकिन अब देखना होगा जो स्कूल संचालक शिक्षा विभाग के आदेशों को ठेंगा दिखा रहे हैं उन पर क्या कार्रवाई अमल में लाई जाती है। एक तरफ जहां शिक्षा विभाग हरियाणा ने प्रदेश भर में एक जनवरी से 15 जनवरी तक सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों की छुट्टियों के आदेश दिए हैं, वहीं दूसरी तरफ NARNAUL के निजी स्कूल संचालक सरकार के इन आदेशों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। लगातार निजी स्कूलों के वाहन रोड पर दौड़ते नजर आ रहे हैं। शीतलहर का प्रकोप होने के बावजूद बच्चे इस ठिठुरती ठंड में स्कूल पहुंचने को मजबूर हैं। पूरे मामले को लेकर जब हमने एसडीएम मनोज कुमार से बात की तो उन्होंने बताया कि सरकार के इन आदेशों की पालना करवाने के लिए जिले भर में टीमों का गठन किया जा चुका है। टीम लगातार निजी स्कूलों की चेकिंग कर रही है। अगर फिर भी कोई स्कूल संचालक सरकार के इन आदेशों की अवहेलना करता पाया जाता है तो उस पर उचित कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और किसी भी सूरत में शिक्षा विभाग के इस आदेश की अवहेलना नहीं होने दी जाएगी। निजी स्कूल संचालकों का इस तरह से शिक्षा विभाग के आदेशों को ठेंगा दिखाना कई सवाल जरूर खड़ा कर रहा है। ठंड के कारण शिक्षा विभाग ने बच्चों की छुट्टियां की, लेकिन निजी स्कूल संचालक लगातार आदेशों की अनदेखी कर रहे हैं। अब सवाल यह भी उठता है कि आखिर किसके आशीर्वाद और मिली भगत से यह निजी स्कूल संचालक ऐसा कर रहे हैं?
क्या इन पर कोई कार्रवाई अमल में लाई जाएगी या ये यूँ ही शिक्षा विभाग के आदेशों को ठेंगा दिखाते रहेंगे? आखिर ज़िले के शिक्षा अधिकारी और ज़िले का शिक्षा विभाग इन पर कार्रवाई क्यों नहीं करता? सवाल काफ़ी हैं, लेकिन अब देखना होगा जो स्कूल संचालक शिक्षा विभाग के आदेशों को ठेंगा दिखा रहे हैं, उन पर क्या कार्रवाई अमल में लाई जाती है।
मेरी डीओ साहब से बात हुई थी, जब मैं यहाँ एंटर हुआ था तो मैंने पहला डीओ साहब से यही सवाल किया था कि हमारे प्राइवेट स्कूल कोई खुले हैं तो डीओ साहब ने एश्योर किया है कि हमने टीमें बना दी हैं, कल भी बना रखी थी, हर एक स्कूल में विजिट कर रहे हैं, उनके ऊपर जो भी कार्रवाई होगी वो कार्रवाई भी करेंगे और सभी स्कूलों को आज से आ, या तो इनकी टीम अभी फील्ड में जो है उन्होंने बंद करवा दिया होगा और जल्द ही उनके ऊपर बंद करवा कर कार्रवाई करेंगे। कार्रवाई उनके खिलाफ विभाग को लिखा जाता है, विभाग को अपने नियमानुसार उनके ऊपर कार्रवाई करनी होती है, चाहे वो फाइन हो चाहे कोई और दूसरे दंड प्रावधान है।